Hello everyone, welcome to our channel. आज हम बनाएंगे मूंग दाल का चीला, जो बहुत ही कम कैलोरी वाला होता है और हाई प्रोटीन वाला होता है। इसको आप बच्चों को भी खिला सकते हैं, जो अपना वेट लॉस कर रहे हैं वो भी खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी ये नाश्ता है, आप इसको लंच में भी ले सकते हैं और आप इसको डिनर में भी खा सकते हैं। बहुत जल्दी से डाइजेस्ट होने वाला और बहुत ही हेल्दी moong dal chilla बनाने के लिए पहले हम बना लेते हैं स्टफिंग। एक पैन में डालना है एक चम्मच घी या कोई भी ऑयल, उसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। इसके बाद में हमें इसमें डालनी है दो मीडियम साइज़ की चॉप की हुई बारीक प्याज। प्याज को हल्का सा कर लेना है सोटे, और जो हमने गाजर को ग्रेट करके रखा है और बारीक चॉप करके रखी है शिमला मिर्च, उनको भी इसमें ऐड कर देंगे। हमें बहुत ज़्यादा इनको कुक नहीं करना है, बस एक मिनट हमें लो फ्लेम पर इनको हल्का सा सोटे करना है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट। बस अब हम इनको कवर करके रख देंगे कुछ देर के लिए। गैस के फ्लेम को कर देना है ऑफ। अब हम तैयारी कर लेते हैं चीला बनाने की। ये हमने ली है दो घंटे नॉर्मल पानी में भिगोई हुई दाल। अच्छे से वॉश करने के बाद हमने इसको भीगने के लिए रख दिया था। दो घंटे के बाद आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसको चीला बनाने के लिए कर लेंगे ग्राइंड। एक ग्राइंडर जार में सारी दाल को हमने इसमें ट्रांसफ़र कर देना है। मूंग दाल के चीले में बहुत ही कम कैलोरी होती है, एक सौ अट्ठाईस कैलोरी होती है एक चीले में। और अगर आप इसको फुल ऑफ वेजिटेबल्स बनाते हैं तो और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है। अब दाल में हमने डाला है एक इंच अदरक के टुकड़े को कुछ पीस करके, आधा गिलास पानी और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसकी जगह पर काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी एक प्यारा सा कलर लाने के लिए। और बस इसके बाद में इसका ढक्कन बंद करके हम इसको कर लेंगे अच्छे से ग्राइंड। हमने इसका बिल्कुल एक महीन पेस्ट बना लिया है। आप देख सकते हैं आधा गिलास पानी डालने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ हरे धनिए की पत्तियां जो हमने पहले से ही अच्छे से वॉश करके रख ली हैं। इसके बाद में अब हम इसको कर देंगे मिक्स। एक से दो मिनट बहुत अच्छे से हमें इसको मिक्स कर देना है। moong dal chilla बनाना बहुत आसान है, इसको मिनटों में बनाकर तैयार किया जा सकता है। बस आपको चाहिए कि पहले से आपकी दाल भीगी हुई होनी चाहिए। चलिए बना लेते हैं हम चीला। इसको बनाने के लिए हमने लिया है एक नॉन स्टिक तवा, उसको हमने ग्रीस कर लेना है एक चम्मच ऑयल के साथ में। मूंग दाल के चीले हम केवल एक चम्मच ऑयल में ही बनाकर तैयार करने वाले हैं। अब जैसे ही तवा होता है हल्का गर्म, तो जो हमने बैटर बनाकर तैयार किया है उसको इस तरह से करछी की हेल्प से गोल गोल फैला देंगे। जितना भी बारीक या मोटा हमको चीला बनाकर तैयार करना है। जब आप चीला बनाने के लिए बैटर को तवे पर फैलाते हैं तो आपका तवा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो बैटर तवे पर चिपक जाता है। हल्के गर्म तवे पर ही हमको इसको फैलाना है। जैसे ही बैटर प्रॉपरली फैल जाता है उसके बाद हमें गैस के फ्लेम को मीडियम पर कर देना है। ये देखिए इस तरह से अब ये थोड़ा टाइट हो चुका है। हम इसको नाइफ़ की हेल्प से नीचे से हटाकर देख लेते हैं। ये देखिए इस तरह से ये अच्छे से छुट रहा है। अब हम लेंगे एक स्पैचुला और उसकी हेल्प से इसको इस तरह से टर्न कर देंगे और दोनों तरफ से इसको अच्छे से दबा दबा कर गोल्डन होने तक सेक लेंगे। ये देखिए दूसरी तरफ से भी हमको बिल्कुल इसी तरह से इसको बनाकर तैयार कर लेना है और बस झटपट से बनकर तैयार हो चुका है हमारा मूंग दाल चीला। इसी तरह से सारे मूंग दाल चीले आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि जब भी हम कोई चीला बनाते हैं तो पहला चीला तवे पर बुरी तरह से चिपक जाता है, तो बिल्कुल घबराएं नहीं, अपने तवे को हल्का गर्म करें, उस पर एक चम्मच ऑयल लगाएं, अच्छे से उसको ग्रीस करें और ऑयल को लगाने के बाद में तवे को गर्म करें और उसके बाद थोड़े से पानी के छींटे मारकर उसको साफ़ कर दें। उसके बाद में जब भी आप बैटर को तवे पर फैलाएंगे तो कभी भी वो चिपकेगा नहीं। अगर लोहे के तवे पर चीले बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल इसी तरह से परफेक्ट चीले बनकर तैयार हो जाते हैं। अब हमारे चीले बन चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट पर। अब जो हमने स्टफिंग बनाकर तैयार की थी वो स्टफिंग हम फिल कर देंगे इन चीलों के अंदर। यहाँ पर आप अपनी पसंद की सब्जियाँ चीलों के अंदर फिल कर सकते हैं। अगर आप इनको ब्रेकफास्ट में या फिर लंच में बनाकर खा रहे हैं तो सब्जी के साथ साथ आप इसमें ग्रेड करके चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए बनके तैयार हो चुके हैं मूंग दाल के चीले। आप इनको बच्चों को भी खिला सकते हैं, उनको बहुत ज़्यादा प्रोटीन की ज़रूरत होती है जब उनकी हाइट इंक्रीज़ हो रही होती है। जो लोग अपना वेट कम करना चाहते हैं वो भी इनको अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। रेगुलरली भी आप इनको बनाकर खा सकते हैं और बता सकते हैं आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए। आप कोई एडवाइस देना चाहते हैं तो कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही टेस्टी healthyrecipes देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।